तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 8 जून से जो अनलॉक प्रक्रिया जो फेज सेकंड शुरू हो रहा है उसमें किस किस चीज़ को खोला गया है और किस किस चीज़ को खोला जाएगा और किस किस चीज़ पे पाबंदी रहेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे प्रदेश में मंगलवार 8 जून से अनलॉक के दूसरे फेज़ की शुरुआत होगी। राजस्थान ने इसे मॉडिफाइड लॉकडाउन दो का नाम दिया है। अनलॉक कम मॉडिफाइड लॉकडाउन में बाजार खोलने का समय बढ़ाकर चार बजे तक किए जाने की संभावना है। ज़्यादातर मंत्री बाजारों का समय बढ़ाने के पक्ष में। तो दोस्तों, बैठक हुई है उसमें बाजारों का समय बढ़ाने के पक्ष में है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे देखिए, अनलॉक की नई गाइडलाइन देर रात तक जारी होने की संभावना है। ठीक है, नई गाइडलाइन को मंजूरी देने के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आज मंत्री परिषद की जो बैठक है उसको बुलाया था। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे देखिए, प्रदेश में 23 मई को जारी लॉकडाउन की गाइडलाइन 8 जून सुबह 5 बजे तक लागू रहेगी। अनलॉक के दूसरे फेज में सबसे बड़ी छूट, बाजार खुलने का समय बढ़ा दिया जाएगा। सभी तरह की दुकानें खुलने का समय 4 बजे तक किया जा सकता है। अभी बाजार में खुलने का समय 6 से 11 बजे तक का है। मेडिकल की दुकानें पहले की तरह पूरे समय खुली रहेंगी। नई गाइडलाइन में पब्लिक और प्राइवेट ट्रांसपोर्ट को चलाने और एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आवागमन की छूट के अलावा बाकी पाबंदियाँ जारी रहेंगी दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे दे रखा है, शादी समारोह पर रोक जारी रहेगी। शादी समारोह पर पाबंदी जारी रहेगी। केवल 11 लोग घर पर ही शादी में शामिल हो सकेंगे। शादी में किसी तरह के समारोह, बारात, भोज की अनुमति नहीं दी गई है दोस्तों। और शादी समारोह में 30 जून तक पाबंदी का प्रावधान बरकरार रहेगा। ठीक है, 30 जून तक कोई भी शादी विवाह या कोई भी ऐसा प्रोग्राम नहीं होगा। दिन का कर्फ्यू 12 बजे की जगह शाम 5 बजे से संभव। नई गाइडलाइन में दिन का कर्फ्यू खत्म करके केवल नाइट कर्फ्यू लागू किया जा सकता है। अभी वीकेंड कर्फ्यू के अलावा हर दिन दोपहर 12 बजे के बाद कर्फ्यू रहता है। बाजार खुलने का समय 4 बजे तक करने पर दिन का कर्फ्यू 12 बजे की जगह शाम 5 बजे किया जा सकता है। 9 जून से प्रदेश भर में आवागमन शुरू हो जाएगा। एक जिले से दूसरे जिले में आप आ जा सकेंगे। मंगलवार से प्रदेश भर में बाजार खुलने के लिए के साथ एक जिले से दूसरे जिले में निजी वाहनों से आने जाने पर रोक हट जाएगी दोस्तों। नई गाइडलाइन में एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने पर जो रोक लगाई जा रही है मतलब अभी, तो उसको हटा दिया जाएगा। प्रदेश में 10 मई से एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आवागमन पर रोक जो लगी उसको हटा दिया जाएगा, ठीक है, पूरी तरह से। उसके बाद में प्रदेश में 10 जून के बाद निजी और रोडवेज बस शुरू हो जाएंगी। करीब एक महीने बाद प्रदेश में पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन शुरू होगा। 10 मई से ही रोडवेज बसें बंद हैं। निजी बसों निजी बसें मई के पहले सप्ताह में बंद हो गई थी, ठीक है। उसके बाद में ये अखबार की कटिंग है, यहाँ पे देखिए, जानिए गाइडलाइन में इस बार पाँच को मिल सकती है अधिक छूट। निजी वाहनों को पेट्रोल भरवाने के समय में बढ़ोतरी, अभी बारह बजे तक ही भरा सकते हैं। और दूसरा देखिए यहाँ पे डेयरी दूध की दुकानों का समय बढ़ सकता है, अभी सुबह शाम ही खुल रही हैं। रेस्टोरेंट के ऊपर है, रेस्टोरेंट मिठाई की दुकानें सुबह छः से ग्यारह तक टेक अवे सुविधा का समय बढ़ना संभव। ठेलों पर सभी तरह के सामान बेचने की अनुमति, चाट पकौड़ी के ठेलों को अनुमति। उसके बाद में पांचवा है बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट चार बजे तक खोलने का समय संभव।
कोरोना के एक्टिव केस दस हज़ार से नीचे आने तक कर्फ्यू जारी रहेगा। रिकवरी की यही स्पीड रही तो सप्ताह भर में राहत, ठीक है। प्रदेश में Unlock 2 में भी वीकेंड कर्फ्यू जारी रहेगा। कोरोना पॉजिटिव केस दस हज़ार से नीचे आने तक वीकेंड कर्फ्यू जारी रहेगा। अभी प्रदेश में इक्कीस हज़ार के आसपास पॉजिटिव केस हैं। कोरोना केस कम होने की यही रफ्तार रही तो सप्ताह भर बाद कोरोना पॉजिटिव का आंकड़ा दस हज़ार के नीचे आ जाएगा और उसके बाद वीकेंड कर्फ्यू में छूट मिल जाएगी। दोस्तों, नॉन एसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में दुकानें एक साथ नहीं खुलेंगी। ऐसे बाज़ार जहां केवल बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स हैं वो सेंट्रल एसी वाले नहीं हैं, उन्हें खोलने की अनुमति होगी। नॉन एसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में दुकानें एक फ्लोर छोड़कर खुलेंगी, एक फ्लोर खाली रहेगा और दूसरे फ्लोर पर दुकानें खुलेंगी, फिर उसके ऊपर का फ्लोर खाली रहेगा। यह व्यवस्था हर नॉन एसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का व्यापार मंडल और मैनेजमेंट मिलकर तय करेगा। बात करते हैं कि क्या-क्या खुलेगा और क्या-क्या नहीं खुलेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे हम क्या-क्या खुले रहेंगे। मॉल और एसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को छोड़ सभी बाजार खुले रहेंगे। सभी सरकारी दफ्तर खुले रहेंगे। निजी वाहनों से एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने की छूट मिलेगी। फल सब्जी की दुकानें मंडियां खुलने का समय सुबह छः बजे से चार बजे तक संभव। डेयरी दूध की दुकानों का समय बढ़ सकता है। बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट चार बजे तक खोलने का समय संभव। ई मित्र आधार केंद्र चार बजे तक खुलेंगे। निजी वाहनों में पेट्रोल पंपों से दोपहर बारह बजे तक पेट्रोल डीजल भरवाने के समय में बढ़ोतरी संभव। रेस्टोरेंट रात दस बजे तक होम डिलीवरी कर सकेंगे। रेस्टोरेंट मिठाई की दुकानें छः से ग्यारह बजे तक टेक अवे सुविधा का समय बढ़ना संभव। ठेलों पर सभी तरह के सामान बेचने की अनुमति। अब बात करते हैं दोस्तों किस किस चीज़ पर पाबंदी रहेगी। तो शादी समारोह पर पाबंदी जारी, हाट बाजार मेलों पर पाबंदी, AC market, malls, AC shopping complex, cinema hall, theatre, multiplex, swimming pool, gym, auditorium, stadium, park, garden बंद रहेंगे। स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, लाइब्रेरी बंद रहेंगी। इसी सभी तरह के धार्मिक, राजनीतिक, सामाजिक समारोह बंद, श्रद्धालुओं के लिए धार्मिक केंद्र बंद रहेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। मैंने आपको जो भी आपकी खबर थी वो आपको पहुँचा दी है। तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के पास। धन्यवाद।